नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Babies World India में। मेरा नाम है शुभम और आज के इस वीडियो में मैं आपसे आपका बहुत ही हाईली रिक्वेस्टेड टॉपिक शेयर करने जा रही हूँ। वो है तीन से पाँच साल तक के बच्चों का diet chart या फिर पूरे दिन में उनको किस चीज़ की कितनी ज़रूरत होती है, कितने प्रोटीन की ज़रूरत होती है, कितने कैल्शियम की ज़रूरत होती है, कितना फ़ैट चाहिए होता है उनको पूरे दिन में और कैसे आप ईज़िली जो नॉर्मल खाना हम घर पे खाते हैं उसके थ्रू कैसे आप इस उम्र के बच्चे को बैलेंस डाइट दे सकते हो। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे, हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ एक लाइक, एक शेयर, एक कमेंट ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब कीजिएगा Babies World India को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो, ताकि आप हमारे सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पा सकें। जब मैं लाइव आती हूँ तो उसके एडवांस में आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि इस उम्र के बच्चे को कितने दूध की ज़रूरत होती है। इस उम्र के जो बच्चे होते हैं उन्हें सात से साढ़े सात सौ एम एल दूध की ज़रूरत डेली होती है। दूध से यहाँ मतलब सिर्फ लिक्विड दूध से नहीं है, अगर आपका बच्चा इतना दूध नहीं पी रहा है दो तीन बार में तो आप दूध से बनी चीज़ें दे दो, जैसे कि चीज़ दे सकते हो, दही दे सकते हो, पनीर दे सकते हो। इन सब चीज़ों से भी उनकी जो दूध की डेली की रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाती है। एक पोर्शन फल का ज़रूर दें, यानी कि दिन में एक बार बच्चे को फ्रूट ज़रूर खिलाएं। उसमें एक बनाना, एक एप्पल या फिर कुछ और भी जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं, संतरा हो गया, अंगूर हो गया, जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं वो मिक्स एंड मैच करके एक बार एक कटोरी भर के ज़रूर खिलाएं। और अगर आपका बच्चा एक बार में पूरी कटोरी फ्रूट नहीं खाता है तो उसे दो पोर्शन में डिवाइड करके दे दें। थोड़ा सुबह खिला दिया, थोड़ा शाम होने के पहले खिला दिया, कुछ इस तरह से, या फिर कभी शेक बना दिया। इसके साथ ही दो मील्स आपको देने हैं। दो मील्स मतलब जो लंच होता है और जो डिनर होता है। और इस मील में आपको ध्यान रखना है कि बच्चे को कार्बोहाइड्रेट मिल रहा हो, प्रोटीन मिल रहा हो, थोड़ा फैट भी मिल रहा हो, और साथ ही इन दोनों मील्स में बच्चा जो है वो सब्जियां भी ज़रूर ले रहा हो, क्योंकि सब्जियों में बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं, बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कि बच्चों के नॉर्मल फिजिकल ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़रूरी है। इन शॉर्ट, इस उम्र के जो बच्चे हैं होते हैं उनको आपको एक बार देना है ब्रेकफास्ट, दो बार देना है स्नैक्स, दो से तीन बार आपको दूध देना है। तीन से पाँच साल तक के उम्र के जो बच्चे होते हैं उन्हें अपने बॉडी वेट के हिसाब से प्रोटीन की ज़रूरत होती है। एक ग्राम प्रोटीन की ज़रूरत होती है हर एक केजी बॉडी वेट के हिसाब से। इसका मतलब अगर आपका बच्चा 10 किलो का है तो उसकी जो प्रतिदिन की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो है 10 ग्राम। इसी हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए। तो ऑन एन एवरेज इस उम्र के जो बच्चे होते हैं उन्हें 20 से 30 या 35 ग्राम प्रोटीन की ज़रूरत प्रतिदिन होती है। एक अंडे में लगभग 6 ग्राम प्रोटीन होता है। एक जो रोटी होती है गेहूं की उसमें लगभग 1 ग्राम प्रोटीन होता है। दाल बहुत ही अच्छा सोर्स होता है वेजिटेरियन लोगों के लिए स्पेशली, तो दाल को अपने बच्चे के डेली डाइट में एक या दो पोर्शन ज़रूर इंक्लूड करें। आ, कम से कम लंच में तो दे ही, अगर बच्चा रात में भी थोड़ा दाल खा लेता है तो बहुत अच्छी बात है। देखिए जो सूखी दाल होती है ना, तो हर एक दाल में प्रोटीन की मात्रा थोड़ी कम थोड़ी ज़्यादा होती है, लेकिन ऑन एन एवरेज एक टेबल स्पून सूखी दाल जो कच्ची दाल होती है उसमें लगभग 12 ग्राम प्रोटीन होता है। तो अगर आपका बच्चा दिन में दो बार आधी आधी कटोरी भी दाल खा लेता है ना, या फिर किसी तरह की बीन्स जैसे राजमा बीन हो गया, सोयाबीन की करी हो गई या फिर छोले हो गया, ये सब भी खा लेता है ना दिन में दो बार आधी आधी कटोरी, तो आपके बच्चे की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट ऑलमोस्ट इससे ही पूरी हो जाती है। कैल्शियम की रिक्वायरमेंट होती है इस उम्र के बच्चों की लगभग 800 से 1000 मिलीग्राम प्रतिदिन, और ये वाली जो रिक्वायरमेंट है ना, ये ऑलमोस्ट दूध से उनकी पूरी हो जाती है। इसके साथ साथ कुछ सब्जियों वगैरह में भी कैल्शियम पाया जाता है, तो उसके थ्रू भी थोड़ा बहुत कैल्शियम का रिक्वायरमेंट जो होता है बच्चे का वो पूरा हो जाता है। इस उम्र के बच्चों को लगभग 25 से 35 ग्राम फैट की ज़रूरत प्रतिदिन होती है, तो एक या दो चम्मच बच्चे के खाने में घी प्रतिदिन ज़रूर डालें। और जो बच्चे नॉन वेजिटेरियन वगैरह खाते हैं उनको चिकन से, अंडे से, इन सबसे भी फैट मिल जाता है। हेल्दी फैट का बहुत ही अच्छा सोर्स फ़िश होता है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड बहुत ही एक अच्छा फैट माना जाता है जो कि फ़िश में पाया जाता है, फ्लेक्स सीड में पाया जाता है। फ्लेक्स सीड को हिंदी में तीसी या चिकना भी कहते हैं। अखरोट में पाया जाता है। मेलन सीड्स जो होते हैं उसमें पाया जाता है। सनफ्लावर के जो सीड्स होते हैं या ऑयल होता है उसमें पाया जाता है। तो इन सब चीज़ों को आप अपने बच्चे के डेली डाइट में इंक्लूड करें। देखिए, तीन साल होते होते बच्चे स्कूल स्टार्ट कर देते हैं, भले ही वो प्री स्कूल हो या फिर नर्सरी का क्लास हो। तो बच्चा जब सुबह उठता है तो उसको आप एक ग्लास दूध और साथ में एक बनाना खिला दो, एक ग्लास दूध या आधा ग्लास दूध, डिपेंड अपॉन कि बच्चे की एपेटाइट सुबह कितनी है। इससे होगा क्या कि बच्चे ना उसके बाद पॉटी कर लेते हैं। दूध और बनाना टमी को क्लीन करने में बहुत हेल्प करता है, तो हल्का गुनगुना दूध आधा या एक ग्लास और एक बनाना दे दीजिए। बच्चे का हेवी ब्रेकफास्ट भी हो जाएगा स्कूल जाने के पहले और उनका टमी भी क्लियर हो जाएगा। उसके बाद जिन बच्चों की मॉर्निंग स्कूल होते हैं, बच्चा स्कूल जाता है, स्कूल में आपको स्नैक्स देना है, तो स्नैक्स में आप फिर से एक पोर्शन कुछ ब्रेड ब्रेड में जैम लगा के, कभी ब्रेड न्यूटेला बना के या फिर कभी दाल का चीला बना के, ये सब दे सकते हो। और साथ ही एक पोर्शन फ्रूट का ज़रूर दीजिए। प्री स्कूल के बच्चों को किस तरह का आप टिफ़िन दे सकते हो, लंच बॉक्स दे सकते हो, उसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो मैंने बनाया हुआ है, कुछ दिन पहले ही डाला है, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगी। उसके बाद जब आपका बच्चा घर आता है, तो आपका बच्चा जब घर आए ना, उसके पहले आप उसका लंच रेडी रखिए, क्योंकि बच्चे को उस वक्त बहुत ही भूख लगी होती है और अगर बच्चे को भूख लगी रहेगी, आप लंच उसका रेडी नहीं रखोगे तो होगा क्या, या तो आप उसको दूध पिला दोगे या तो बच्चे को भूख लगी रहेगी तो वो चॉकलेट या फिर कुछ भी मीठी चीज़ खाने के लिए मांगेगा। और अगर आपने बच्चे को उस वक्त कुछ मीठा या फिर दूध खिला दिया तो वो ढंग से लंच नहीं करेगा, आप उसके पीछे फिर कितनी भी मेहनत कर लो। तो ज़रूरी है लंच रेडी रखिए। लंच में दोपहर में चावल, दाल और एक सब्ज़ी ज़रूर दे बच्चे को। सब्ज़ी अपने पसंद के हिसाब से दे दे। किसी दिन पनीर की सब्ज़ी दे सकते हो, किसी दिन हरी सब्ज़ी, लौकी की सब्ज़ी, पालक की सब्ज़ी। देखिए, ये उम्र आते आते तक बच्चों को हर वो सब्ज़ी ट्राई कराएं जो आपके घर में बनती है। जिस तरह के भी फूड हैबिट को आप अपने घर में फॉलो करते हैं वही नॉर्मल खाना बच्चे को भी दीजिए। थोड़ा गला के चावल बनाइए, थोड़ा गला के दाल बनाइए, ताकि बच्चे के डाइजेशन में इजी हो। कभी भी इस उम्र के बच्चे को पीसा हुआ खाना मत दीजिए। तो ये एक जो हेवी सा मील बच्चा करता है, आधी कटोरी दाल, दो दो ढाई टेबल स्पून चावल, उसमें एक से डेढ़ चम्मच घी और थोड़ी सी सब्ज़ी ज़रूर बच्चे को दें। अब देखिए, हर बच्चा इतना नहीं खाता है, कोई बच्चा हो सकता है इससे दो चार स्पून ज़्यादा खाए, कोई बच्चा दो चार स्पून कम खाए, तो ये डिपेंड करता है। देखिए, तीन से पाँच साल तक का एज भी एक बड़ा एज गैप है, तो कुछ बच्चे चार पाँच स्पून कम खाएंगे जितनी क्वांटिटी मैंने बताई, कुछ बच्चे हो सकता है इतना पूरा खाना खा लें। उसके बाद इस उम्र के बच्चे लंच लेके एक नैप लेते हैं, यानी कि सो जाते हैं। तो दो से ढाई घंटा आपका बच्चा सोएगा। उसके बाद जब बच्चा उठेगा ना, तो फिर आप उसका स्नैक्स रेडी रखिए। स्नैक्स में कुछ हेल्दी सा स्नैक्स बनाइए, जैसे चीला हो गया, उपमा हो गया, इडली दे सकते हो, डोसा दे सकते हो। इन सब के ऊपर थोड़ा सा ड्राई फ्रूट का पाउडर डाल दीजिए ताकि आपके बच्चे के डाइट में ड्राई फ्रूट भी इंक्लूड हो जाए। कुछ हलवा वगैरह, जैसे रागी का हलवा बना के दे दिया या फिर सिंघारे के आटे का हलवा बना के दे दिया, राजगारो या फिर अमरांत जिसे कहते हैं उसका हलवा बना के दे दीजिए। ये सब बहुत ही हेल्दी ऑप्शन है नाश्ते के इवनिंग के लिए। अभी चूंकि गर्मियों का मौसम है तो बहुत ज़्यादा ऑयली स्नैक्स वगैरह देना अवॉइड करिएगा बच्चे को, क्योंकि हैवी स्नैक्स थोड़ा डाइजेस्ट होने में और टाइम लगता है, तो हो सकता है आपका बच्चा फिर रात को ढंग से खाना ना खाए या फिर इंडाइजेशन की प्रॉब्लम हो। तो आप अभी गर्मियों में शेक्स वगैरह भी बच्चे को दे सकते हो बना के, कभी बनाना शेक दे दिया, चीकू शेक दे दिया, मैंगो शेक दे दिया। और हाँ, सुबह जो आपने बच्चे के लंच बॉक्स में एक फ्रूट का पोर्शन दिया था, अगर बच्चे ने उसे ढंग से नहीं खाया है या फिर थोड़ा ही खाया है, तो आप शाम में भी स्नैक्स के साथ में थोड़ा सा फ्रूट इंक्लूड करिए। वाटरमेलन दे दीजिए काट के, पपाया दे दीजिए काट के, जो भी फ्रूट सीजनल अवेलेबल है, जैसे ये सब चीज़ें अभी बहुत ही ईजिली मिलती हैं। आम काट के दे सकते हो बच्चे को शाम में दे दीजिए स्नैक्स के साथ में। पहले स्नैक्स खिला दीजिए, फिर थोड़ा थोड़ी देर के बाद थोड़ा सा फ्रूट दे दीजिए। चीज़ दे सकते हो स्नैक्स में, योगर्ट दे सकते हो, यानी कि दही दे सकते हो। स्नैक्स के बाद चूंकि बच्चे का मूड बहुत ही अच्छा रहता है, पेट भरा हुआ होता है, नींद पूरी करके उठा होता है, तो ये बहुत ही अच्छा समय होता है बच्चे को पढ़ाने के लिए या फिर कुछ मेंटल एक्टिविटी कराने के लिए। तो मैं क्या करती हूँ, उसी वक्त उसको लेके पढ़ाने के लिए बिठाती हूँ या फिर कुछ एक्टिविटी कराती हूँ, पजल्स कराती हूँ। तो वो एक घंटे का जो ड्यूरेशन है उसमें सबसे पहले आपको वो चीज़ें करानी है जो बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। जैसे कि मैं शुरू करती हूँ अकेडमिक चीज़ों से कि जो भी उसको वर्ड मीनिंग पढ़ाने हैं या फिर नंबर्स पढ़ाने हैं वो करा दिया। और उसके बाद जब बच्चा जो है उसमें बीस मिनट पच्चीस मिनट आधे घंटे के बाद बोर होने लग जाता है, तो फिर उसको ड्राइंग पे लेके आ जाती हूँ कि चलो थोड़ा कलरिंग कर लेते हैं। और उसके बाद फिर थोड़ा पज़ल कर लिया या फिर कुछ चिपकाने की एक्टिविटी कर ली, कुछ हैंडीक्राफ्ट की एक्टिविटी कर ली। तो इस तरह से क्या होता है कि बच्चे को आप लगातार आधे से एक घंटे इंगेज रखते हो, एक जगह बिठा के रखते हो। और अगर आपके बच्चे को ये हैबिट अभी आपने नहीं लगाई है तो लगातार बच्चा एक घंटे नहीं बैठेगा। क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से इस प्रैक्टिस को लेके करते आ रही हूँ, फिर भी कई बार वो आधे घंटे के बाद बोर हो जाता है, उठ जाता है now I want to play कुछ ऐसा बोलने लगता है, तो फिर मैं उसको थोड़ी देर के लिए दस मिनट के लिए छोड़ देती हूँ और बोलती हूँ कि दस मिनट के लिए तुमको मैं एक ब्रेक दे रही हूँ या पाँच मिनट के लिए ब्रेक दे रही हूँ, then again you have to come and you have to complete your study या फिर कंप्लीट योर एक्टिविटी जो भी वो कर रहा होता है। तो इस तरह से करके आपका एक घंटा निकल जाएगा। उसके बाद बच्चे को थोड़ी देर मैं घर पे खेलने के लिए छोड़ देती हूँ। अब देखिए, ये पढ़ाने वाला जो रूटीन है डाइट में नहीं है, लेकिन ये daily routine में है। बहुत ज़रूरी है बच्चे को इस उम्र के जो बच्चे होते हैं उनको बिठा के एक जगह पढ़ाना या फिर कुछ एक्टिविटी कराना, तो इसीलिए मैंने इसमें इस रूटीन को भी इंक्लूड किया है। इसके बाद थोड़ी देर बच्चे को फिर छोड़ दें, खेलने दें, घर में ही बहुत सारे एक्टिविटी करते हैं। अगर घर में दो बच्चे हैं तब तो और भी आसानी से बच्चे इंगेज हो जाते हैं। और उसके बाद जब स्नैक्स से लगभग डेढ़ घंटे हो जाए तो आपको दे देना है फिर से एक ग्लास दूध बच्चे को। और दूध कोशिश करें फुल फैट नहीं देने के लिए, थोड़ा कम फैट जिस दूध में हो वो दे, या तो बिल्कुल प्योर गाय का दूध मिलता है आपके घर के आसपास तो वो बहुत अच्छी चीज़ है, नहीं तो अगर आप डेयरी वाला दूध का इस्तेमाल करते हैं तो थोड़ा कम फैट वाला जो दूध होता है उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि जो बच्चे फुल फैट दूध पीते हैं उनको फिर भूख कम लगती है, वो फिर ढंग से खाना नहीं खाएंगे, क्योंकि जो फुल फैट दूध होता है वो हैवी होता है डाइजेशन के लिए। तो इस बात का भी ध्यान ज़रूर रखिएगा। तो बच्चे का दो पोर्शन दूध का हो गया, एक सुबह हमने पिलाया था और एक शाम को, और बीच में थोड़ा चीज़, योगर्ट, पनीर की सब्जी ये सब दे दी। तो इस तरह से सात से आठ सौ एम एल जो दूध की रिक्वायरमेंट है आप बच्चे की पूरी कर रहे हो, बच्चे की कैल्शियम, बच्चे की प्रोटीन की रिक्वायरमेंट आप पूरी कर रहे हो। और उसके बाद फिर बच्चे को एक घंटे फिजिकल एक्टिविटी आपको ज़रूर करानी है। तो दूध पिलाने के बाद मोस्टली मैं बच्चे को पार्क लेके जाती हूँ, और अगर किसी दिन पार्क लेके नहीं जा पाई तो सोसाइटी में जो नीचे थोड़ी जगह होती है वहाँ ही भाग दौड़ करके खेल लेते हैं। कभी वो भी अगर पॉसिबल नहीं हो पाया तो आपको, आप लोगों से मैंने पहले भी शेयर किया हुआ एक वीडियो में कि घर पर कैसे आप एक पार्क वाला इन्वायरमेंट दे सकते हैं, या फिर किसी दिन साइकिलिंग ही करा सकते हो बच्चे से। तो ये सब एक्टिविटीज़ एक घंटे की शाम में ज़रूर बच्चे से कराएँ। गर्मी का मौसम है, बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है स्विमिंग कराने के लिए, तो हफ्ते में एक दो दिन आप बच्चे को स्विमिंग में भी लेके जा सकते हो इवनिंग में। बहुत ही अच्छी फिजिकल एक्टिविटी है स्विमिंग भी। और उसके बाद फिर बच्चे को अच्छी खासी भूख लग जाती है, इतनी सारी एक्टिविटी करने के बाद बच्चे थक भी जाते हैं। घर आके बच्चे को फिर आपको देना है डिनर। और रात के खाने में अगेन मोस्टली हमारा रोटी बेस्ड खाना होता है, तो रोटी सब्ज़ी दे दिया या फिर किसी दिन दाल रोटी दे दी। डिनर में आप किसी दिन दलिया खिचड़ी दे सकते हो, कीनुआ वगैरह भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। तो अगर आपके सिटी में कीनुआ मिलता है तो प्रोटीन का बहुत ही अच्छा सोर्स होता है कीनुआ। कीनुआ का पुलाव बना के दे दिया किसी दिन, किसी दिन रोटी सब्ज़ी दे दी और किसी दिन चीला ही बना के दे दिया। तो ये सब मिक्स एंड मैच करके एक डिनर जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट भी हो, थोड़ा प्रोटीन भी हो, थोड़ा फैट भी हो, थोड़ा आयरन भी हो, तो इस तरह से करके आपको डिनर देना है। और डिनर के बाद बच्चे थोड़ी देर के बाद, आधे एक घंटे के बाद सो जाते हैं। मैं कोशिश करती हूँ कि सात से साढ़े सात के बीच बच्चे को डिनर दे दूँ, ताकि आठ साढ़े आठ तक बच्चे जो है खा के आ, सो जाएं। तो यही सारी चीज़ें मैं भी अपने बेटे के लिए diet routine में फॉलो करती हूँ या फिर daily routine फॉलो करती हूँ, वही मोस्टली मैंने आपके साथ भी शेयर किया। इस बीच कभी-कभी किसी दिन जूस भी ले लेता है, वैसे जूस वगैरह मैं अवॉइड करती हूँ देना। मैं कोशिश करती हूँ कि होल फ्रूट ही मैं काट के दूँ, क्योंकि जब हम जूस बनाते हैं तो फ्रूट का फाइबर तो निकल ही जाता है, साथ ही बहुत सारे न्यूट्रिशन वैल्यूज़ भी उसके कम हो जाते हैं। तो कोशिश करें फ्रूट देने की, लेकिन अगर आपका बच्चा बिल्कुल फ्रूट नहीं खाता है तो डेफिनेटली आप उसको दिन में आधा कप या फिर एक कप जूस दे सकते हो। लेकिन फिर भी आपको कोशिश करते रहना है कि बच्चा आपका चंक्स, जो फ्रूट के चंक्स होते हैं वो खाए, क्योंकि यही फूड हैबिट ना आगे चल के बच्चों की बहुत हद तक रह जाती है, बहुत मुश्किल होता है फिर बाद में बच्चों को फ्रूट वगैरह खिलाना। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।